जितनी भी आपकी ओरिएंटेड स्कीम्स हैं, मेरे ख्याल से उसके बारे में मुझे जानना है कि किसमें कितना इनफ्लो आ रहा है। देखिए, जो आंकड़े हर महीना रिलीज होते हैं एम्फी की तरफ से, वो तो रिकॉर्ड हाई पहुंच रहा है जहां तक एसआईपी की बात है, ठीक है।
हम्म बिल्कुल।
इनफ्लोज के लिहाज से आपकी कैटेगरी कौन सी सबसे ज़्यादा निवेशकों को पसंद आ रही है, किस तरह के फंड है? अगर आपके पास कोई डेटा है कि किस किस उम्र के निवेशक, किस क्षेत्र के निवेशक निवेश कर रहे हैं, अगर उसका कोई खाका बता सके।
हम्म। सी एक्चुअली हम लोग ने शुरुआत जो किया, नॉर्मली कोई एसेट मैनेजमेंट कंपनी शुरुआत करती है तो ऊपर के सात आठ शहर जैसे बॉम्बे, दिल्ली, बेंगलोर से स्टार्ट करते हैं।
हाँ।
हम लोगों ने 51 लोकेशन से स्टार्ट किया, मतलब हम लोग मुंबई, दिल्ली, बेंगलोर में ही नहीं केवल, बट प्रयागराज में, गोरखपुर में, धनबाद में, उदयपुर, जोधपुर, राजकोट, पूरे कंट्री में है।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
और आपको जान के शायद सरप्राइज़ होगा कि हमारे जैसे नई कंपनी के लिए भी 35 से 40 प्रतिशत जो इनफ्लो है वो टॉप 30 लोकेशंस के बाहर का है, मतलब टॉप जो टॉप 15 लोकेशंस के बाहर का है, सॉरी।
अच्छा।
तो इसको आप देखिए कि कितना मेरिटोक्रेटिक हो चुका है इंडस्ट्री, कि जहाँ पे लोगों को विश्वास है कि इसके पीछे की फंड मैनेजमेंट टीम, इसके पीछे का ट्रैक रिकॉर्ड और इसकी जो इन्वेस्टमेंट फिलोसॉफी, अगर ये बिलीवेबल है, अगर ये बैंकेबल है, तो लोग डेफिनेटली पार्टिसिपेट करने के लिए तैयार है। और जैसे अभी तक हमारा कॉर्पस जो है वो 3400 करोड़ के आसपास पहुंचा है, लेकिन आपको जान के ये भी आश्चर्य होगा कि तीन हज़ार चार सौ पचास, तीन हज़ार चार सौ करोड़ में लगभग एक लाख पचास हज़ार यूनिक पैन या यूनिक इन्वेस्टर्स हैं। तो ऐसा नहीं कि कोई बड़ा इंस्टीट्यूशंस का या वेल्थ का पैसा है, पूरा का पूरा रिटेल। और अगर आप देखें सबसे ज़्यादा जो इनफ्लोज है, एस I Ps हैं, वो मिड कैप फंड में है, क्योंकि जैसा मैंने बताया 40 लोगों की टीम है और वाइट ओक की जो समझिए स्टॉक पिकिंग है, जो यूनिवर्स हम कवर करते हैं, तो सबसे ज़्यादा लोगों को मिड एंड स्मॉल कैप, जैसे मिड कैप पोर्टफोलियो भी है वो 25 से 30 प्रतिशत पैसा स्मॉल कैप में लगाता है, तो वो पोर्टफोलियो लोगों को सबसे ज़्यादा पसंद आता है। चीज़ मार्केट में लोगों को ये पसंद आती है कि हम लोग हमारे mid and small cap fund जो हैं इसमें हम लोग लमसम पैसा लेते नहीं है, क्योंकि हमने कई बार देखा है कि मिड कैप में गलत समय पे पैसा आ जाता है और फिर काफ़ी वॉलेटाइल रहता है मार्केट, तो जब परफॉर्मेंस ख़राब हो जाता है तो लोग नाराज़ हो जाते हैं, कंपनी का नाम भी ख़राब हो जाता है। सो हम लोग ने स्टार्टिंग से ही ऐसा किया है कि लमसम पैसा नहीं लेना है, only S I P S T P. So ये एक कैटेगरी है। दूसरा हमारा लार्जेस्ट फंड, जैसे मिड कैप का फंड सवा सात सौ करोड़ का है, लेकिन लार्जेस्ट फंड फ्लेक्सी कैप है, इसमें करीब करीब चौदह सौ करोड़ है। और तीसरी चीज़, जैसा आपने थोड़े समय पहले बताया, मल्टी एसेट एलोकेशन फंड, तो हम लोगों ने मल्टी एसेट एलोकेशन फंड अलग प्रोडक्ट इनोवेशन के साथ अलग क्रिएट किया है। आमतौर पे जितने मल्टी एसेट एलोकेशन फंड है वो इक्विटी ओरिएंटेड है।
हाँ।
हम लोगों ने अभी आप देखिए डेट में अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है लोगों के पास, और डेट का टैक्सेशन भी चेंज हो गया है, तो हम लोगों ने जब मल्टी एसेट एलोकेशन फंड बनाया तो ऐसा बनाया कि भाई तीन साल अगर कोई होल्ड करता है तो इसमें लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन भी मिलेगा, ट्वेंटी परसेंट लेस इंडेक्सेशन जो कंसेशनल है वो भी मिलेगा, और इसकी वॉलेटिलिटी डेट जैसी हो सकती है, लेकिन रिटर्न एक हाइब्रिड फंड की तरह मिल सकता है।
रिटेल निवेशकों की ओर कदम उस वक्त बढ़ाने की कोशिश की है जब SEBI कई सारे बदलाव लाने की कोशिश कर रहा है। निवेशकों के हितों के लिए ही है जो भी बदलाव लाने की कोशिश की जा रही है, जो प्रपोजल्स अभी दिए जा रहे हैं, टीआर के लिए हो या परफॉर्मेंस बेस्ड फीस के लिहाज से हो। एक एएमसी के तौर पर कितना ज़रूरी आप इन कदमों को समझते हैं और कैसे समझाएंगे इन कदमों को एक निवेशक को?
मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि इंडिया का जो रेगुलेशन है वो एडवांस कंट्रीज से भी आगे है इन्वेस्टर के हित में और इन्वेस्टर के लिए कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट को कम करने के लिए। हमारा जो मार्केट है वो दुनिया के कई मार्केट्स के कंपैरिजन में it is the cheapest mutual funds के। और मैं तीन चार चीज़ें आपको बोलता हूँ। जैसे हमारा एक इकलौता ऐसा मार्केट है जहाँ पे हर एक इन्वेस्टर को ये ऑप्शन देना कि भाई आप डायरेक्ट इन्वेस्ट कर सकते हो या चीपर मैनेजमेंट फ़ी के साथ इन्वेस्ट कर सकते हो, ये हमारे यहाँ कंपलसरी है, दूसरी जगहों में ये कंपलसरी नहीं है। दूसरी बात, जैसे हमारे यहाँ पे रेगुलेटर जो है वो इंडस्ट्री की साइज़, एसेट्स अंडर मैनेजमेंट, उसका कॉस्ट स्ट्रक्चर कितना है, उसमें इकोनॉमीज ऑफ स्केल है या नहीं है, तो ये पूरा विश्लेषण करना, एनालिसिस करना, इंडस्ट्री के कॉस्ट्स, एक्सपेंसेस और फीस को एक्टिवली मैनेज करना। जैसे पिछले दस साल में मैंने बताया टेन एक्स ग्रोथ हुई है, तो इतनी सारी ग्रोथ हुई है तो फीस का और एक्सपेंसेस का रैशनलाइजेशन करना, सो काफ़ी चीज़ें जो हमारे रेगुलेटर कर रहे हैं वो पारदर्शी भी है दूसरे कंट्रीज़ के मुकाबले और हमारे समय से आगे भी है, राइट।
हाँ।
तो I think इससे काफ़ी फ़ायदा होगा इन्वेस्टर्स के रिटर्न्स में, ज़रूर मुझे लगता है इससे इजाफा ही होगा। और दूसरी बात ये भी है कि अगर वॉल्यूम बढ़ता है, देखिए हमारी इंडस्ट्री की साइज़ बहुत बड़ी है, अभी हम लोग 43 लाख करोड़ पे हैं। अब ये 43 लाख करोड़ मतलब आप समझिए 500 बिलियन डॉलर है, लेकिन इसको एक ट्रिलियन डॉलर होने से या अगले थोड़े साल में 100 लाख करोड़ होने से कोई नहीं रोक सकता। अभी तो हम लोअर मिडिल क्लास कंट्री हैं, आने वाले आठ दस सालों में इंडिया मिडिल क्लास कंट्री बनेगी, तब जाकर तो आप देखिएगा कि financial services, investment, wealth management, इसमें काफ़ी बढ़त होगी। तो जब पता है कि पिछले दस साल में टेन एक्स ग्रोथ हुआ है और आने वाले दस साल में भी कम से कम टेन एक्स नहीं तो भी फोर फाइव एक्स ग्रोथ होने की पॉसिबिलिटी है, तो एक्सपेंसेस, कॉस्ट, परफॉर्मेंस, इन सब चीज़ों को एक्टिवली मैनेज करना ये इन्वेस्टर्स के हित में है। तो अभी जैसे इंडस्ट्री में एडजस्टमेंट रिलेटेड कामकाज होगा, थोड़े प्रॉब्लम्स होंगे, लेकिन फ्यूचर के लिए ये बहुत बढ़िया है।
बिल्कुल, पारदर्शिता और एक रूपता मेरे ख्याल से निवेशकों के लिए बहुत ज़रूरी है और सही मायने में अगर आप आत्मनिर्भर बनना चाहते हैं तो कम से कम अपने पैसों की बागडोर अपने हाथ में रखना, समझना बहुत ज़रूरी है। आने वाले वक्त में अब आपके और भी अपने म्यूचुअल फंड के बुके को बढ़ाने को लेकर क्या योजनाएं हैं, क्या सोच रहे हैं आप?
सो एक्चुअली दो कैटेगरीज में रहेगा।
एक तो हमने देखा है कि हमारे इंडस्ट्री में कॉम्प्लेक्सिटी काफ़ी होती है, क्योंकि इक्विटी फंड, डेट फंड, ये हम लोग हमेशा क्लाइंट्स को इक्विटी डेट अलग देते हैं और एक्सपेक्ट करते हैं कि वो लोग चूज़ कर सकेंगे। लेकिन अल्टीमेटली मैंने अपने एक्सपीरियंस में ये देखा है कि अगर कम कम से कम वॉलेटिलिटी के साथ अगर आठ परसेंट, नौ परसेंट, दस परसेंट या जो भी एक रीजनेबल रिटर्न है, तो इक्विटी करना, डेट करना, ये सब हमारा हेडेक है। क्लाइंट को अल्टीमेटली आउटकम चाहिए। तो अगर आप कम वॉलेटिलिटी के साथ एक अच्छा एक्सेप्टेबल रिटर्न बना सकते हैं तो उसके लिए आपको अलग अलग एसेट क्लासेस को कंबाइन करके उसकी वॉलेटिलिटी को कंट्रोल, देखिए जो ये एसेट एलोकेशन है या ये हाइब्रिड फंड्स जो है, ये बिल्कुल केमिस्ट्री की तरह है। आप कौन से सब्सटेंसेस, कौन से केमिकल्स मिक्स करते हैं, उससे क्या अल्टीमेटली प्रोडक्ट बनता है, वो इन्वेस्टर के काम का है। अगर आप उसकी पूरी पूरा ये पहले हमने ये सब्सटेंस लिया, फिर ये सब्सटेंस लिया, उसको इतना मिलाया, फिर ये केमिकल रिएक्शन, वो सब में इन्वेस्टर को इंटरेस्ट नहीं है। तो हम लोग क्या है कि इक्विटी, डेट, ये सब बहुत कॉम्प्लिकेट करते हैं। वेराज एक्चुअली हम लोग एट वाइट ओक हमारा एफर्ट ये रहेगा कि क्लाइंट्स के लिए सॉल्यूशंस क्रिएट किया जाए, अलग अलग रिस्क रिटर्न कॉम्बिनेशन, कम वॉलेटिलिटी के साथ रिटर्न अगर मिले तो उस पर काफ़ी काम कर सकते हैं। दूसरा जैसा ये है कि मैंने बताया कि वाइट ओक ग्लोबल इंस्टीट्यूशन है, तो हम केवल इंडिया में पैसा नहीं मैनेज करते हैं। एक्चुअली वाइट ओक की जो सिंगापुर में एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, इसके ग्लोबल इक्विटी फंड है, ग्लोबल इमर्जिंग मार्केट्स फंड है, global emerging markets ex of India मतलब बाहर के मार्केट्स, इनका भी फंड है। तो अभी फ़िलहाल तो ऑफ कोर्स हमारे यहाँ पे बाहर निवेश करने में थोड़ी म्यूचुअल फंड्स के लिए लिमिट्स हैं, लेकिन कभी ना कभी अगले साल दो साल में लिमिट्स खुलेंगी तो ग्लोबल फंड्स भी हम लोग लॉन्च करेंगे। सो uh, जहाँ तक मुझे नज़र आता है पहले ये दो प्रायोरिटीज़ हैं, एक डोमेस्टिक जैसे इक्विटी फंड्स की हमने बात की वो रेंज कंप्लीट किया जाए, फिर हाइब्रिड फंड्स और फिर Global फंड्स।
चलिए, तो मेरे ख्याल से निवेशकों को बहुत ही सोल्यूशन बेस्ड प्रोडक्ट्स देने का आपका विचार है। जाते जाते निवेशकों को आ, कुछ आपके बारे में भी जानकारी दे देते हैं। आ, आपका पैसों के साथ रिश्ता क्या है, कैसा है?
सी एक्चुअली मैं जिस तरीके से सोचता हूँ या मैं जैसे इन्वेस्ट करता हूँ, मुझे नहीं लगता है कि उसको फॉलो करना चाहिए ऑनेस्टली, क्योंकि
अच्छा, ऐसा क्यों? ये तो सबसे बड़ी सीख है।
नहीं, क्योंकि मैं अपने आप को काफ़ी रिस्क टेकिंग इन्वेस्टर बताऊंगा, क्योंकि मैं इक्विटी के अलावा कहीं इन्वेस्ट नहीं करता हूँ।
अच्छा। अच्छा।
जैसे ठीक है रियल एस्टेट वगैरह ऑन द साइड करते भी है, लेकिन मैं रियल एस्टेट को भी इक्विटी का ही इंटरलिंक्ड या रियल एस्टेट को भी इक्विटी का ही डेरिवेटिव समझता हूँ।
अच्छा।
तो मेरी पूरी की पूरी हंड्रेड परसेंट इन्वेस्टमेंट इक्विटी में है। अगर एक दिन भी मेरा पैसा बैंक में रहे या लिक्विड फंड में रहे तो मुझे ऐसा लग रहा है तो मुझे चैन नहीं मिलता है।
अच्छा।
तो ये सब लोगों के लिए रेलेवेंट नहीं है।
तो आप मतलब हार्डकोर इन्वेस्टर है, ऐसा कहा जा सकता है?
हार्डकोर इन्वेस्टर ही नहीं, hardcore equity investor.
Hardcore equity investor. पहला निवेश या ऐसी पहली कौन सी इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट जहां आपने पैसे लगाए?
सी पहला इन्वेस्टमेंट भी मैंने इक्विटी में ही किया था अच्छा। क्योंकि मैं जब 1999 में मैं बिजनेस स्कूल में पढ़ रहा था तो तभी जो टेक्नोलॉजी का ये स्टार्ट ही हुआ था और किसी ने मुझे बोला था एक कंपनी के बारे में, आज वो कंपनी, फिर वो कंपनी डूब गई, मर्ज हो गई, कुछ हो गया, उसका पूरा छूट ही गया ट्रैक। बट मैंने भी, लेकिन फिर क्या हुआ कि ये इक्विटी में थोड़ा ट्राई किया, फिर अल्टीमेटली क्या हो गया, जैसे हमारे लिए कंप्लायंस बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे हम इन्वेस्टर्स को बोलते हैं पैसा लगाना चाहिए, वहाँ पे हम अपना पैसा लगाते हैं। तो अभी मेरा पूरा का पूरा इन्वेस्टमेंट अपने म्यूचुअल फंड्स, पीएमएस वगैरह में, मैं शेयर्स में ट्रेडिंग नहीं करता हूँ, बाहर इन्वेस्ट नहीं करता हूँ। तो स्टार्ट मैंने भी शेयर से ही किया था, लेकिन अल्टीमेटली अब जो मैं निवेशकों को रेकमेंड करता हूँ वहीं पे मैं इन्वेस्ट करता हूँ। फ़र्क सिर्फ इतना है कि मैं पूरा का पूरा पैसा ओनली इक्विटी में इन्वेस्ट करता हूँ।
तो क्या मैं ऐसा मान सकती हूँ क्योंकि आप इतने चैन से सोते हो रात को, तो आप अपने निवेश में कोई गलती नहीं करते या गलतियाँ की हैं?
नहीं, देखिए, गलती अगर आप एक शेयर, दो शेयर, तीन शेयर में खेलते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, जो चीज़ आपको समझ में नहीं आती है उसमें आप लग जाते हैं, तो गलती का चांस ज़्यादा है। मैंने एक तो क्लैरिफाई कर दिया कि जहाँ मैं, जहाँ मेरी कंपनी निवेशकों का पैसा लगाती है मैं वहीं पैसा लगाता हूँ, तो एक ब्रॉड पोर्टफोलियो है। अब एक पोर्टफोलियो में कुछ शेयर अच्छे करेंगे, कुछ ख़राब करेंगे, अल्टीमेटली इंडेक्स को बीट करना हमारा काम है, तो उसमें इतनी बड़ी गलतियाँ नहीं हो सकती है अच्छा। जितना लोगों का ट्रेडिंग में गलती होती है या एक दो शेयर्स में गलती होती है या एक well thought out diversified portfolio नहीं क्रिएट करने से जो गलतियाँ हो जाती है, वो हमारे यहाँ पे वो
तो शुरुआती दौर में भी ऐसी कोई गलती नहीं की जब जब बस शुरू ही किया था?
तो शुरू में तो मैं जैसे मैं बता रहा हूँ, मेरे को भी सीख-, सीखने को मिला कि भाई समझे बिना किसी दोस्त ने बोला, कोई क्लासमेट ने बोला ये शेयर ले लो, तो सोचे समझे बिना लिया, फिर वो मैंने बताया जैसे वो कंपनी अब कहाँ है मुझे पता भी नहीं है, राइट। तो वो गलतियाँ तो डेफिनेटली हुई है, लेकिन हमारे पेशे का या हमारे इंडस्ट्री में काम करने का आप समझ सकते हैं एक फ़ायदा है कि हम खुद भी जल्दी सीख जाते हैं, क्योंकि हमको उसी डिसिप्लिन में डाला जाता है। तो ऐसा नहीं कि हम जगह तरह जगह जगह जाके भाषण दे रहे हैं लेकिन खुद कुछ और कर रहे हैं। लोगों को बताते बताते हम भी बहुत जल्दी लाइफ में सीख जाते हैं, तो फिर डिसिप्लिन बन जाते हैं। और फिर धीरे धीरे समझ में आया मुझे कि भाई अल्टीमेटली अगर वेल्थ को ग्रो करना है या वेल्थ बनानी है तो मुझे तो लगता है इक्विटी करना चाहिए। और मैं फिर से डिस्क्लेमर कहूँगा ये सबके लिए रेलेवेंट नहीं है ये, बट जो मेरी सोच है अकॉर्डिंगली वैसा मैं करता हूँ।
हाँ, बिल्कुल। तो अपनी जोखिम उठाने की क्षमता आपको समझनी होगी और उसके मुताबिक एक पोर्टफोलियो साधना होगा और सही तरीके की लिफ्ट, जैसा कि आशीष ने भी <laughs> समझाया, भरोसेमंद लिफ्ट का आपको इस्तेमाल करना होगा। Aashish Somaiyaa, बहुत अच्छा लगा आपसे आज बात करके, धन्यवाद। समय निकाला, दर्शकों को तमाम निवेश के गुरु मंत्र दिए, धन्यवाद।
Thank you, thank you, thank you.
मुझे भी इजाज़त दें, नमस्कार।